Hello everyone, welcome back to my channel Life Simplified by Sarika. Okay so आज हम एक बार फिर आ गए हैं Adoption की सीरीज़ में। सो, इसका रीज़न ये है कि आप जब फॉर्म ओपन करते हो online form filling के लिए तो वो फॉर्म की डिज़ाइन थोड़ी सी चेंज हो गई है एंड वन और टू पॉइंट्स एड ऑन हो गए हैं, तो इसलिए ये वीडियो आज आ रहा है। ओके, बाकी कुछ चेंजेस एज सच नहीं हुए हैं, सिर्फ दो वीडियोस आएंगे रिगार्डिंग चेंजेस। बाकी प्रोसेस तो सेम ही है Adoption की, जो प्रोसेस थी पहले सेम वही प्रोसेस है, वही रूल्स है, होम स्टडी वही है। ओके, सो बाकी के वीडियोस वही रहेंगे, सिर्फ फॉर्म फिलिंग में कुछ चेंजेस हुए, इसलिए ये वीडियो मुझे वापस अपलोड करना पड़ रहा है। That's it. सो सीधे हम देख लेते हैं कि क्या चेंजेस हुए हैं, कैसे फॉर्म फिलिंग करना है।
ओके, आप cara का मेन पेज कैसे ओपन करते हैं वो देख लेते हैं पहले। तो गूगल पे जाके डालेंगे C A R A Cara, okay that's it. इसके अलावा आप वेबसाइट डाल के भी जा सकते हो, मैं सिंपली जाना प्रेफर करती हूँ। Okay, C A R A Cara search bar पे क्लिक किया और ये आ गया cara का मेन पेज। ओके, तो अभी यहाँ पे देखिए पेरेंट्स एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया। ओके, जो सेकेंड नंबर है ये मैं बाद में इलाबोरेट करके दिखाने वाली हूँ। कॉन्टैक्ट अस पे अगर आप क्लिक करोगे तो आपको cara के टोल फ्री नंबर्स मिल जाएंगे। अगर आपके कुछ भी क्यूरीज होंगी तो आप वहाँ पे उनसे भी पूछ सकते हो। ओके, डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर्ड, तो मैंने जो सेकंड पार्ट किया है डॉक्यूमेंट्स का उसमें ये पॉइंट पूरा एक्सप्लेन किया है। Then search adoption agency, ये हम थोड़ी देर में देखने वाले हैं। एंड अबाउट cara पे अगर आप क्लिक करोगे तो cara एग्जैक्टली है क्या ये आपको पता चलेगा। ओके, अब हम देख लेते हैं online form filling के लिए क्या करना पड़ता है। ओके, तो बहुत सारे तरीके होते हैं फॉर्म तक पहुंचने के लिए, मैं आपको कोई भी एक तरीका दिखा सकती हूँ। तो यहाँ पे हम क्लिक करेंगे फर्स्ट वाला जो ऑप्शन है पेरेंट्स पे। ओके, सो पेरेंट्स पे क्लिक करने के बाद ये पेज ओपन हो जाता है। तो इसको मैं जूम करके दिखा रही हूँ आपको। तो ये जो लेफ्ट कॉर्नर में फर्स्ट ऑप्शन है रेसिडेंट इंडियन पेरेंट्स, इस पे क्लिक करने के बाद ये दो ऑप्शन आते हैं। तो उसके नीचे का second number option new registering parents, okay, उस पर क्लिक किया तो ये देखिए साइड में इतने सारे ऑप्शंस ओपन हो गए। तो उसमें से सबसे लास्ट वाला रजिस्टर ऑनलाइन, उस पर क्लिक करेंगे हम। तो उस पर क्लिक करने के बाद ये वाला पेज ओपन हो जाता है। तो इसमें ये जो रजिस्टर ऑनलाइन, इस पे हमें क्लिक करना है।
ओके, आ गए हम online form filling के पेज पे। तो ये फॉर्म हमें फिल करके देना है। तो ये कैसे फिल करना है, क्या करना है, ये सब हम डिटेल में देख लेते हैं। ओके, तो मैं अभी आपको जूम करके दिखाऊंगी क्योंकि ऐसे मैं फिल करती जाऊंगी तो आपको कुछ नहीं दिखेगा। ओके, तो फर्स्ट पॉइंट है मैरिटल डिटेल। तो मैरिटल स्टेटस यहाँ पे ये देखिए, सिलेक्ट का जो कर्सर है इसको दबाया तो ये जो ऑप्शन है married, single, unmarried, widow, widower, divorcee, इसमें से मैं दिखा रही हूँ मैरिड का। तो देखिए नीचे applicant status automatically couple select हो गया, ऑटोमेटिक आ गया। कि उसके बाद है डेट ऑफ मैरिज, नीचे है प्लेस ऑफ मैरिज। ओके, तो वो एज पर द पॉइंट आपको फिल करना है। उसके नीचे आती है personal information of male details. तो यहाँ पे हस्बैंड की डिटेल्स आपको फिल करनी है, पहले नाम, फिर इंडियन नेशनलिटी क्यों ऑटो सिलेक्ट हो गई, क्योंकि ये फॉर्म ही इंडियन एडॉप्टिव पेरेंट्स के लिए है। ओके, इसलिए। देन प्लेस ऑफ वर्क जो होगा वो आपको डालना है यहाँ पे। ये सारी हस्बैंड की इन्फॉर्मेशन है। देन यहाँ पे आता है ऑक्यूपेशन। तो ओके, तो सिलेक्ट पे क्लिक करने के बाद जो ये पॉइंट्स आए हैं तो इस, तो इस कैटेगरीज में से आप जिस कैटेगरी में आते हो उस पर आपको क्लिक करना है। ओके, देन इसके नीचे है एनुअल इनकम। जो आपका एनुअल इनकम होगा वही एनुअल इनकम आपको एज इट इज़ फिल करना है, क्योंकि डॉक्यूमेंटेशन के थ्रू वो वेरीफाई हो जाता है इसलिए। ओके, देन नीचे है, इसी पॉइंट के नीचे है पर्सनल इंफॉर्मेशन फीमेल डिटेल्स। तो यहाँ पे आएंगी वाइफ की details, same name, place of work, date of birth, occupation and annual income. Okay, then इसके नीचे है चिल्ड्रन डिटेल्स। तो अगर आपको नंबर ऑफ बायोलॉजिकल चिल्ड्रन पहले हैं, अगर आपके पहले बच्चे हैं तो यहाँ पे जितने हैं उतना नंबर आएगा, अदरवाइज आप डाल सकते हो ज़ीरो। ओके, नेक्स्ट इज उसी के साइड में है नंबर ऑफ एडॉप्टेड चिल्ड्रंस। अगर आपने पहले Adoption किया है, इसके पहले आप जो फॉर्म फिल कर रहे हो उससे पहले अगर आपने Adoption किया है तो यहाँ पे वन नंबर आप डालेंगे, अदरवाइज आप ज़ीरो डालेंगे। Okay, then next is contact details में address, city, state, district. As per your address you have to fill this. और जो आपके वेरीफाइड डॉक्यूमेंट्स होंगे उसके अकॉर्डिंगली ही एड्रेस फिल कीजिएगा प्लीज़, क्योंकि एड्रेस वेरीफाई के आपको डॉक्यूमेंट भी सबमिट करना है। ओके, डॉक्यूमेंट्स कौन-कौन से लगेंगे, उसकी पीडीएफ, अ, फाइल की साइज़ क्या होगी, उसका वीडियो अलग से है, तो वो वीडियो आप एक बार देख लीजिए, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। ओके, इसके बाद स्टेट मैं यहाँ पे डाल लेती हूँ क्योंकि मुझे आके आपको दिखाना है इसलिए। ओके, देन फ़ोन नंबर में अगर आपका एसटीडी कोई फ़ोन नंबर होगा लैंडलाइन तो वो आएगा, mobile number, email address and pin code. Okay, then next is identification detail. यहाँ पे पैन कार्ड नंबर आपको फिल करना है आपका।
Then next is M E A officials if any working at Indian embassy. अगर आप इंडियन एम्बेसी के वर्कर हो तो ही आपको येस पे क्लिक करना है, अदरवाइज आपको नो पे ही क्लिक करना है। Okay, then select agency for home study report H S R near by your residence. Okay, तो नियर बाय योर रेसिडेंस क्यों? क्योंकि वो लोग भी आपके घर आते हैं और आपको भी तो एच एस आर की एजेंसी में जाना पड़ता है, इसलिए नियर बाय होगी तो दोनों के लिए आसानी होती है, इसलिए। तो ये एजेंसी कैसे सिलेक्ट करनी है वो अब देख लेते हैं हम।
ओके, तो ये वही पेज है जब हमने गूगल पे डाला था सी ए आर ए कारा और सर्च बार पे क्लिक किया था तो जो पेज ओपन हुआ ये वही पेज है। ओके, तो अब Adoption की एजेंसी सर्च करने की प्रोसेस आप अगर पहले ही करके रखोगे, जब आपको एक्चुअली online form fill करना है तब की बात कर रही हूँ, तो आप ही के लिए यूज़फुल रहेगा। ओके, तो आप पहले ही साइड में नोट डाउन करके रख दीजिए। अब हम देखते हैं एच एस आर के लिए एजेंसी कैसे फाइंड आउट करनी है। तो हम सर्च Adoption एजेंसी पे क्लिक करेंगे। ओके, तो सर्च Adoption एजेंसी पे क्लिक करने के बाद ये मैप ओपन हो गया, इस पेज पे है ये मैप। तो यहाँ पे इंडिया में ऑल ओवर जो स्टेट्स हैं वो सारे हैं, तो हमें पर्टिकुलरली अपना स्टेट पहले फाइंड आउट करना है। तो उसके लिए मैं डेमो देती हूँ। मेरा स्टेट है महाराष्ट्र, तो मैं आपको जूम करके दिखाती हूँ तो आपको अच्छे से दिखेगा। ओके, तो महाराष्ट्र में देखिए यहाँ पे नागपुर, पुणे और मुंबई इतने ही सिटीज़ दिख रहे हैं। तो अब हम क्या करेंगे, हमारे स्टेट में हमारी जो नियर बाय सिटी है वो हम फाइंड आउट करेंगे। जैसे कि मेरा गांव का नाम यहाँ पे दिख नहीं रहा, लेकिन मेरी नियर बाय सिटी है पुणे, तो मैं क्या करूँगी, पुणे पे क्लिक करूँगी तो मुझे पूना के सारे एजेंसीज के लिस्ट आ जाएंगे। ओके ओके, तो ये आ गए सारी लिस्ट। तो इसमें से हमें क्या करना है, हमारे एड्रेस के सबसे नज़दीक कौन सी एजेंसी है वो पहले फाइंड आउट करना है। अगर आपके गांव में कोई एजेंसी नहीं होगी तो कोई बात नहीं है, आपके सिटी के कौन से नज़दीक एजेंसी है या आपके डिस्ट्रिक्ट के अंडर कौन सी एजेंसी आती है वो आपको फाइंड आउट करनी है। ओके ओके, तो ऐसी तीन या चार एजेंसीज आप सॉर्ट आउट करके रख सकते हो या उससे भी ज़्यादा, it completely depends on you. तो आप पर्टिकुलरली उस एजेंसी में जाके वहाँ के सोशल वर्कर या काउंसलर कोई भी बोलो आप, उनसे अगर बात करके आप अगर फाइनलाइज करना चाहो एच एस आर की एजेंसी तो आप वैसे भी कर सकते हो, या तो आप कॉल करके भी एच एस आर की एजेंसी फाइनलाइज कर सकते हो। ये क्यों करना है कि वहाँ के सोशल वर्कर कोऑपरेटिव है या नहीं, ये फाइंड आउट करने के लिए करना है। ओके, अगर नहीं है ज़्यादा एजेंसीज आपके एरिया के नज़दीक तो कोई एक ही है तो एक ही सॉर्ट आउट कर दीजिए। Online form filling के बाद अगर आपको कोई ऑब्जेक्शन हुआ उस एजेंसी का तो आप वो एजेंसी चेंज कर सकते हो। वो एजेंसी कैसे चेंज करनी है, उसकी प्रोसेस क्या है, वो मैंने एक वीडियो बनाया है, उसका नाम है how to check waiting list number और immediate placement ऑप्शन कहाँ होता है। ओके, ये नाम है, वो वीडियो आप क्लियर देख लीजिए, उसमें आपको पता चल जाएगा।
ओके, अभी जिन लोगों को पता नहीं है एच एस आर होता क्या है उनको बता दूं, एच एस आर यानी home study report. ओके, इसकी डिटेल इन्फॉर्मेशन आपको मिलेगी पार्ट थ्री में, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। उसके वीडियो का नाम है home study report. ओके, तो अब मैं क्या करूँगी, थर्ड नंबर की जो है रेणुका महाजन ट्रस्ट, वो मैं अपने सॉर्टिंग लिस्ट में ले लेती हूँ। ये मैंने रैंडमली पिक करी है। ओके, तो ये अब हम फॉर्म में कैसे fill कर सकते हैं वो देखते हैं। ओके, जो एजेंसी हमने अभी जो सिलेक्ट करी है तो वो जस्ट यहाँ से सिलेक्ट करनी है हमें। ओके, का महाजन ट्रस्ट। ओके, तो आ गया, उसका एड्रेस वगैरह सब ऑटो फिल हो गया, सिर्फ उस पर टिक करना था। Okay okay, next point is, इसी के नीचे का है ये। Next point is child preference for adoption. तो एज अभी मेरा क्लिक क्यों नहीं हो रहा है, क्योंकि मैंने ऊपर की इन्फॉर्मेशन पूरी fill नहीं करी है इसलिए। ओके, तो यहाँ पे क्या आता है, zero to two, four to six, four to eight ऐसे ग्रुप्स आते हैं। तो उसमें से ग्रुप्स कौन से एज का बच्चा आपको गोद लेना है ये आप कैसे डिसाइड कर सकते हो, तो वो एज क्राइटेरिया हम पहले देख लेते हैं। ओके, तो हम अगेन वही पेज पे आ गए हैं जो cara डालने के बाद ओपन हुआ था। ओके, तो अब हम क्लिक करेंगे एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया पे। ओके, सो ये जो पेज ओपन हो गया है, तो हम यहाँ के ये जो जितने पॉइंट्स है वो आपको क्लियरली रीड करने ही हैं। ओके, लेकिन मैं अभी आपको सारे पॉइंट्स नहीं एलाबोरेट करके बता सकती या रीड करके नहीं दिखा सकती, तो मैं सिर्फ फोर्थ नंबर का जो पॉइंट है वो आपको एकदम क्लियरली एलाबोरेट करके बताती हूँ कि होता क्या है एज क्राइटेरिया। फर्स्ट कॉलम देखिए, age of the child, second है maximum composite age of the prospective adoptive parents यानी कि कपल, एंड थर्ड है maximum age of single prospective adoptive parent. Okay, तो अगर अप टू फोर ईयर का Baby नाइन्टी ईयर्स वालों के कपल को यानी कि फोर्टी फाइव पर हेड जिनका एज ग्रुप होगा उनको मिलेगा। तो ये नहीं समझ में आया तो और इजी लैंग्वेज में बताती हूँ कि अगर आपके हस्बैंड और वाइफ की एज की टोटल नाइन्टी या उसके अंदर होगी, सेवेंटी, एटी या नाइन्टी, कोई भी आपकी टोटल होगी लेकिन नब्बे के अंदर होगी तो आपको चार साल के अंदर का ही Baby मिलेगा। ओके, अगर इन केस आपके एज की टोटल हंड्रेड या वन वन ज़ीरो के आगे होगी, सौ या एक सौ दस के आगे अगर आपके एज की टोटल होगी तो आपको चार से आठ साल का बच्चा मिलेगा या आठ, आठ साल के आगे का बच्चा मिलेगा। ओके, तो ये होता है एज क्राइटेरिया। ये क्यों देखना ज़रूरी है कि अब हम जो एज सिलेक्ट करेंगे ग्रुप, तो हम खुद ही से वो वाला ग्रुप डालेंगे तो हम waiting list में ज़्यादा फंसेंगे नहीं। ज़ीरो टू टू डाल के क्या होता है, waiting list ज़्यादा होता है उस ग्रुप का।
बड़े ग्रुप का waiting list इतना नहीं होता। ओके, तो जिनका एज ग्रुप ज़्यादा है, मेरी तरफ से ये उनको रिक्वेस्ट रहेगी, अगर आपका एज 45 से आगे है, अगर आप 45 साल से हस्बैंड या वाइफ कोई भी, अगर आप 45 साल के आगे हो तो आप प्लीज़ 4 टू 8 साल का ही एज क्राइटेरिया सिलेक्ट कीजिए और आप immediate placement के अंडर adoption के लिए ट्राई कीजिए। आपको बहुत जल्द बेबी मिल सकता है क्योंकि waiting list नहीं होता immediate placement के अंडर। अगर आपको होपफुली refferal तुरंत मिल गया तो फिर आप एक या डेढ़ महीने के अंदर ही पेरेंट्स बन सकते हो। तो immediate placement होता क्या है ये जानने के लिए वीडियो पूरा देख लीजिए immediate placement वाला, उसकी लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रही हूँ। अभी मैं सारा नहीं बोल सकती ना एक वीडियो में, इसलिए मैं बोलती हूँ आपको कि लिंक्स डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। ओके, तो अब हम देख लेते हैं कि ये एज ग्रुप फॉर्म में कैसे fill करना है। ओके, तो अब एज क्राइटेरिया आपने देख लिया। तो क्या होता है, आपकी जो एज की टोटल है उसके अकॉर्डिंगली जो बेबी का एज आपको आने वाला है वही एज आप यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे। ओके, अगर गलती से आपने कम या ज़्यादा सिलेक्ट भी कर दिया तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, cara आपको देगा वही बेबी जो आपकी एज की टोटल पे मैच होता है। ओके, ये क्यों होता है, क्योंकि हम जब रिटायरमेंट की एज तक आएंगे तब बेबी की एज एटलीस्ट 16 या 20 तो कंप्लीट होनी चाहिए, ये सब वो देखते हैं। ओके, इसलिए। Then next point is select gender. तो नो चॉइस यानी लड़का या लड़की कोई भी refferal आपको आ सकता है। बॉय एंड गर्ल यानी या तो लड़का या तो लड़की, एज पर अगर आपने स्पेसिफिक किया क्लिक तो वैसे ही आएगा स्पेसिफिक। ओके, तो फर्स्ट स्टेट फॉर adoption, ये जो नीचे है पॉइंट, तो ये फर्स्ट स्टेट हम डालेंगे। हमारा जो खुद का स्टेट है वो तो एक हम रखेंगे ही, और बाकी के जो दो स्टेट हैं वो हम थोड़ा स्टडी करके अगर डालेंगे ना तो वो यूज़फुल होता है, और ये लक की भी बात है। ओके, तो स्टडी कैसे करना है, जैसे अभी मैंने दिखाया ना HSR की एजेंसी कहाँ से सिलेक्ट करनी है, तो उसी मैप के थ्रू अगर आप गए और एवरी स्टेट के अंडर कितने बेबीज अवेलेबल है वो सब आपने अगर टैली किया ना तो वो आप ही के लिए यूज़फुल रहेगा।
सो मैं रैंडम सिलेक्ट कर रही हूँ, यहाँ पे जो आ रहा है वो। ओके, सेकेंड स्टेट यहाँ पे इसके साइड में ही था, आसाम डाल दिया। ओके, हो गया। तो इसके ऊपर की अब fill करते हैं। हेल्थ स्टेटस में देखिए यहाँ पे कर्सर दबाया तो normal, physical challenged, mental challenged, mental physical challenged, तो ये एज पर कैटेगरी आपको जाना है। Okay, then child category single आपने क्लिक किया तो आपको एट ए टाइम एक ही बच्चा गोद लेना है, वो उसका मतलब होता है। सिबलिंग पे अगर आपने क्लिक किया तो इसका मतलब है कि आपको एक साथ दो बच्चे गोद लेने हैं। ओके, तो जिनको दो बच्चे गोद लेने हैं एक साथ, भाई बहन, भाई भाई या बहन बहन, तो वो सिबलिंग पे क्लिक कीजिए या तो सिंगल पे क्लिक कीजिए। Then motivation for adoption, तो यहाँ पे हम डालेंगे
आपका रीज़न डालिए Adoption का, या what are you thinking about adoption वो डाल सकते हो। तो या तो simply I want to adopt a baby, just इतना ही डाल दीजिए तो भी चलेगा। Okay, then have you earlier registered in cara website, तो अगर आपने इससे पहले भी cara में register किया है, जिन्होंने पहले गोद लिया है एक बार और वो वापस ये form fill कर रहे हैं, तो उन्होंने यस पे क्लिक करना है। ओके, यस पे आप क्लिक करोगे तो देखो यहाँ पे आ गया प्रीवियस रजिस्ट्रेशन नंबर, तो यहाँ पे आपको प्रीवियस रजिस्ट्रेशन नंबर देना होता है। ओके, इनकेस आपने नहीं किया है, आप ये फर्स्ट टाइम form fill कर रहे हो तो आपको नो पे क्लिक करना है। ओके, अभी ये हो गया सारा form fill करके। अब हम प्रीव्यू एप्लीकेशन पे क्लिक करेंगे। ओके ओके, प्रीव्यू एप्लीकेशन पे आप क्लिक करोगे तो फॉर्म के सबसे ऊपर में ये वाला पोर्शन आएगा, ये समरी में आएगा आपका पूरा फॉर्म। ओके, तो आप एक बार इस फॉर्म को पूरा देख लीजिए। अगर इनकेस आपसे कुछ इन्फॉर्मेशन रॉन्ग फिल हो गई है तो आप यहाँ पे एडिट एप्लीकेशन पे क्लिक करके वो इन्फॉर्मेशन करेक्ट कर सकते हो। ओके, अदरवाइज़ ये जो सबसे लास्ट में है, जूम करके दिखाती हूँ, ये वाला I have accepted all terms and conditions in cara, ये जो ब्लू टिक मार्क आया तो ये स्क्वायर पे आपको क्लिक करना है एंड then confirm पे आपको क्लिक करना है। ओके, कंफर्म पॉइंट पे क्लिक करने के बाद आपको पूछेगा are you sure you want to continue, तो हम यस पे क्लिक करेंगे। ओके, देन फॉर्म के सबसे नीचे एंड में ये जो रेड स्क्वायर दिख रहा है, तो ये जो कैप्चा आया है वो हमें ब्लैंक वाला जो एंटर कैप्चा वाला कॉलम है वहाँ पे फिल करना है। उसके बाद हमें सबमिट एप्लीकेशन पे क्लिक करना है। ओके, इसके बाद वो हमें वापस से पूछेगा are you sure you want to continue, तो हम यस पे क्लिक करेंगे। एंड देन फॉर्म के सबसे नीचे एट द एंड हमें O T, O T P fill करना है। वो ओ टी पी आया है, जो मोबाइल नंबर हमने अभी अभी फिल किया है वो हो गया हमारा रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर। तो उस मोबाइल नंबर पे जो ओ टी पी आया है वो हमें यहाँ पे एंटर करना है एंड देन हमें वेरीफाई ओ टी पी पे क्लिक करना है। ओके, तो वेरीफाई ओ टी पी पे क्लिक करने के बाद हमारा फॉर्म सबमिट हो गया है। अब आपको आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे और जो ईमेल एड्रेस आपने अभी अभी दिया है वो रजिस्टर्ड ईमेल एड्रेस पे आएगा यूज़र आईडी एंड password. Okay, तो वही यूज़र आईडी एंड password आप डाल के लॉगिन कर सकते हो। अगर आपको वो password चेंज करना है तो वो कैसे चेंज करना है उसका भी वीडियो मैंने ऑलरेडी डाला है, तो वो वाला वीडियो देख लीजिए।
एंड अभी आपका ये फॉर्म सबमिट हो गया, ये हो गई Adoption process की स्टेप वन कंप्लीट। तो स्टेप टू क्या है, डॉक्यूमेंटेशन की। तो उसके लिए सेकंड पार्ट देख लीजिए। तो डॉक्यूमेंट्स कौन-कौन से लगेंगे, उसकी फाइल साइज सब आपको पता चलेगा। ओके, इसके अलावा कोई क्यूरीज होंगे तो आप कमेंट बॉक्स में डाल सकते हो।
ओके, सो आई होप आपको online form filling अच्छे से समझ में आ गया होगा। तो जब आप एक्चुअली online form filling करेंगे तब आप इसको पॉज कर कर के फॉलो कर सकते हो। जब आप देख रहे होंगे तब आप सिर्फ एक बार देख लीजिए ये कैसे करना है, क्या करना है। एंड बहुत ज़्यादा थिंकिंग मत कीजिए, बहुत ज़्यादा सोचिए मत, हो जाता है सब कुछ आसानी से हो जाता है। तीन साल का वेटिंग पीरियड हो गया है, लेकिन इसमें कोई डरने वाली बात नहीं है। कभी-कभी बिफोर थ्री इयर्स भी आ जाता है रेफरल। अभी ये कोरोना की वजह से रेफरल्स लेट हो रहे हैं, बाकी कोई रीज़न नहीं है। ओके, फॉर्म फिलिंग के बाद की सब वन बाय वन जो भी प्रोसेसेस है सारे वीडियोस को मैंने पार्ट में डिस्ट्रीब्यूट किया है, part one, part two, part three. Okay, so part two से आप सारे वीडियोस देख लीजिएगा। ओके, सभी वीडियोस के लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी है, या तो आप मेरी प्लेलिस्ट में जाके भी चेक कर सकते हो। Okay, all the best to all of you. Please डरिएगा मत, ज़्यादा सोचिएगा मत, सब हो जाता है, अच्छे से हो जाता है। Okay, stay calm and be positive. Bye.